अनेकेडमी UPSC हिंदी चैनल में आप सबका स्वागत है बच्चों मेरा नाम अखिलेश है और हम लोग विज्ञान प्रद्योगी की और सामाने विज्ञान की विशे के साथ एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं बच्चों इस इंटरफेस पे और ये सामाने विज्ञान की है कल की कक्षा में हम लोगों ने देखा कुछ बायो मॉलीक्यूल्स के बारे में और हम लोगों की चर्चा मिनरल तक पहुँच चुकी थी खनिजलॉन ऐसे कौन-कौन से हैं जो आपके शरीर के लिए महत्वपूर्ण हैं और वो अपना योगदान देते हैं उपापचई क् और उसकी चर्चा बाकी थी और मैंने आपको मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रियंट के बारे में बता दिया था और उसका क्लासिफिकेशन आपके सामने था आईए चलिए उस चर्चा को हम लोग डिटेल में कर लें और जो तत्व आपने देखे कल उन तत्वों का क्या-क्य योगदान है आपके growth और development में आपके उपापचाई करियाओं में जी हां बिल्कुल सबके लिए वो important है और उसके sources क्या है ये class 6 7th की NCRT में आपको सारी चीजें मिलती हैं तो या तो वो source आप देखिए या फिर जो मैं आपको notes लिखा रहा हूँ इसको लिख लीजे और यहीं से UPSC प्रश्ण बना करके जब भी पूछता है उसके प्रश्ण इसी केर्द गिर्द होते हैं ठीक है बच्चों चली आईए शुरू करते हैं जो हमारे शरीर में महत्वण खनिचलवण है और उस परिपेक्ष में जो पहला तत्व है वो है केल्शियम केल्शियम इसको chemical formula इसका है CA केल्शियम हमारे दातों के लिए और हमारी हड़्ियों के लिए बहुत महत्वण है बच्चों और केल्शियम के कारण हमारे दात और हड़्ियम मजबूत होती है तो पहली जीज़ तो ये आप लिख सकते है इसका पहला काम है की दात तथा हड्टियों के निर्माण में ठीक बचो दात तथा हड्टियों के निर्माण में और यदि केल्शियम की कमी हो जाए, इसका मतलब है निर्माण में सहायक है और कमी हो जाए तो दांत और हड्यां कमजोर भी हो जाएंगे ब्लड कोएगुलेशन जब चोट लग जाती है और चोट लगने के बाद खून निकल रहा होता है तो वो खून जमना चाहिए उसके लिए कैल्शियम रोल प्ले करता है बच्चों तीसरा है सिगनल ट्रांसडक्शन मैंने आपको बताया था कि एक कोशिका दूसरी कोशिका को किस प्रकार से संकेत भेजती है तो कैल्शियम कोशिका के संकेत के चलने में भी सिगनल ट्रांसडक्शन में भी योगदान देता है लिख लिजे सिगनल ट्रांसडक्शन में योगदान ठीकर बच्चों कहां कहां कैल्शियम यूज होता है उसके बाद अगला है बच्चों तंत्रिकाओं और पेशियों को चलाय मान रखता है तंत्रिकाओं और पेशियों को चलाय मान रखता है ये कैल्शियम के कुछ कारे है बच्चों और अगर कैल्शियम की कमी होती है तो दात और हड्डियों के निर्मान में चुकि ये योगदान देता है तो दात और हड्डियां कमजोर होती है रक्ट का सकंदन में ये सहायक है तो कैल्शियम की कमी होने से रक्ट का सकंदन समय से नहीं होगा signal transduction में योगदान कोशिकाओं को संकेत पहुचाने में calcium dependent signal transduction होते हैं जिसमें calcium अपना योगदान देता है नहीं होगा तो ये signal transduction की प्रक्रियाबादित होगी तंत्रिकाओं और पेशियों को चलाय मान रखता है ठीक है बच्चों? ये सारी चीजें calcium के कारे हैं और इसकी deficiency भी आप समझ गए इसको आप इसका screenshot लीजे एक चीज़ और जान लीजे ये जो पेशियां है इन पेशियों के contraction और relaxation जब आप कोई चीज उठाते हैं पेशियों को contract होना होता है संकुचित होती हैं और relax होती हैं ये संकुचन और relaxation calcium dependent होता है यानि पेशियों के संकुचन लिख सकते हैं अगला पेशियों के संकुचन में सहायक contraction अगर muscle contract न हो तो आप कोई वजन नहीं उठा सकते आप आगे नहीं बढ़ सकते ठीक है बच्चो तो contraction और relaxation muscles का होता है जो की calcium dependent होता है calcium के कारण होता है screen shot लीजे फिर आगे चलते हैं बच्चो अगला है बच्चो phosphorus next one is phosphorus phosphorus भी आपको पता है कि नात और हड्डियों से संबंधित है तो phosphorus आईए phosphorus के कारे लिखे ये note बनाते चलिएगा आप साथ साथ तो बहतर रहेगा समझते हुए phosphorus और phosphorus दात हड्डि के निर्माण में सहायक है तो पहला लिख लीजे दात एवं हड्डि के निर्माण में सहायक कमी होगी तो आवियस लिख्या होगा बच्चों ये दात और अड्डियां कमजोर पड़ जाएंगी दूसरा है बच्चों शरीर के अंदर अमलचार संतुलन बफर को मिंटेन करता है फॉस्फोरस तो शरीर के अंदर अमलचार संतुलन ये एक्युलिब्रियम मिंटेन होता है फॉस्फोरस के कारण अमलचार संतुलन का कारे है ठीक इसके बाद आपने अभी सेलन मॉलिकिलर बैलोजी जब आपने पढ़ा तो DNA और RNA में आपने देखा कि फॉस्फोरस जो है उसके बैक बोन में है ठीक है बच्चों तो DNA डियोक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड में फॉस्फेट होता है आर ने इसमें भी फॉस्फेट होता है और सबसे इंपॉर्टेंट ATB एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट ठीक है बच्चों इसमें भी फॉस्फोरस यूज़ होता है यह क्या है उर्जा सिक्का energy currency और इसी में उर्जा जो है रसाइनिक उर्जा हम लोग उसे उप्योग मे लाते हैं तो DNA के स्ट्राइफॉस्फेट बॉर्ण, RNA के स्ट्राइफॉस्फेट बॉर्ण और ATP इन तीनों में फॉस्फोरस होता है बच्चों और अगर कमी उगी तो यहां कहीं न कहीं वो कमी परिलक्षित होती है यानि एनर्जी मेटाबोलिजम भी डिस्टर्ब होगा और जनेटिक माटीरियल में भी समस्याएं आ सकती है DNA, RNA और ATP ठीक है बचो चौथा शरीर की वृद्धी मेसायत यानि फासफोरस की कमी से शरीर की वृद्धी अवृद्ध हो सकती है फासफोरस की कमी से दात कमजोर हो सकते हैं हड़ियां कमजोर हो सकती है जो due hardness है बचो हड़ियों की वो फासफोरस से होती है ठीक है बचो चलिए अगला है इसका screen shot लीजे तो अगला जो element है वो है sulfur यानि की गंधक next है sulfur गंधक जो कल हम लोगों ने protein पढ़ा था वो बनते हैं amino acid से और अब कई सारे amino acid में sulfur होता है तो हम लोग sulfur देखने जा रहा है sulfur इसको गंधक भी कहते हैं ठीक है बचो और ये पहला कई सारे amino acid है जो sulfur containing है ठीक है तो amino acid बनते हैं sulfur से तो हम लिख सकते हैं कि sulfur से amino acid का निर्माण होता है कई amino acid sulfur के बने होते हैं कई amino acid sulfur के बने होते हैं बस एक लाइन से आप समझने का प्रयास कीजेगा कई amino acid हैं जो sulfur के बने होते हैं और amino acid protein बनाते हैं और protein building block है अब आप जड़ाइस को reverse में लेके जाहिए कि अगर protein जो बन रही है वो protein नहीं बन पाए क्योंकि sulfur नहीं है तो क्या होगा वृद्धी अवरुद्ध होगी होगी के नहीं जो उपापचई क्रियाएं हैं वो अवरुद्ध होगी ये बात समझ में आ रही है कि नहीं कई amino acid sulfur के बने होते हैं और sulfur की अगर कमी हो जाए तो वो amino acid बनेंगे नहीं और उस स्थिती में या कम बनेंगे उस स्थिती में बनने वाला जो protein होगा वो कम बनेगा और जब वो कम बनेगा तो वृद्धी शरीर के वृद्धी रुकेगी ग्रोथ और रिपेर रुकेगा और कई सारी उपापचे क्रियाएं नहीं हो पाएंगे जिसके कारण क्या होगा बच्छो disturbance तो आएगा equilibrium disturb होगा तो आप कई amino acid sulfur के बने होते हैं मतलब आप समझ गए होंगे ठीक है sulfur के बने होते हैं और amino acid ही protein बनाते हैं और protein नहीं बना तो क्या होगा चलिए आएए दूसरे point पे हम लोग चर्चा करते हैं कुछ हार्मोन के घटक भी sulfur है कुछ हार्मोन है जिसके घटक sulfur है यानि जो sulfur containing हार्मोन है वो नहीं बनेंगे और वो नहीं बनेंगे तो उनके द्वारा किया गया जो कार्य है वो नहीं होगा हम लोग endocrine system में देखेंगे sulfur containing हार्मोन तीसरा बच्चो हम लोग लिख सकते हैं कैरोटीन के संसलेशन में sulfur की आवशक्ता होती है कैरोटीन कैरोटीन plant के अंदर आपने देखा ना कैरोटीन pigment बीटा कैरोटीन जो की vitamin A का precursor है कैरोटीन के संसलेशन में sulfur की आवशक्ता होती है यानि ऐसे पहुदे जिसमें कैरोटीन बनता है और जो की main pigment है क्रोमोप्लास्ट का वो नहीं बनेगा और वो नहीं बनेगा तो उसकी utility आपको पता है कैरोटीन के संसलेशन में sulfur की आवशक्ता होती है अगर इसकी कमी हो जाए sulfur की कमी हो जाए तो जो protein metabolism है बच्चो वो disturb हो जाता है protein metabolism disturb होने का मतलब एक line आप लिख लीजे sulfur की कमी से प्रोटीन उपापचे प्रभावित होता है protein उपापचे प्रभावित होने का मतलब है बच्चो की बहुत कुछ disturb हो जाना कई सारे enzymes नहीं बनेंगे कई सारे hormones नहीं बनेंगे शरीर की growth रुख जाएगी repair रुख जाएगा तो ये सारी समस्याइ sulfur के कारण होती है उसकी कमी के कारण होती है screenshot आप ले लिए होंगे ठीक है बच्चो चलिए अगला देखते है potassium potassium अगला तक तो है और potassium जो है सबसे बड़ा काम करता है वो है osmotic balance intracellular और extracellular fluid के अंदर osmotic balance का काम करता है अगला है potassium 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 K से निरुपित करते है ठीक है बच्चो और osmotic ऐसे लिख लीज़े जल संतुलन ठीक है osmo regulation के माध्यम से in fact potassium और sodium दोनों ये काम करते हैं और तभी आपने देखा होगा कि जब कभी खूब सारा diarrhea होता है तो पानी में एक चुटकी नमक मिला के दिया जाता है तो एक चुटकी नमक से sodium मिलता है या फिर saline water चढ़ा जाता है तो उसमें sodium and potassium दोनों होते हैं वो इसलिए होता है बच्चों जब water loss होता है उसके साथ ये electrolyte भी निकल के चले जाते हैं तो शरीर में osmotic imbalance हो जाता है जो की बहुत जरूरी है हर enzymatic activity के लिए अगर osmotic imbalance होगा तो शरीर में enzymatic activity seize कर जाएगी और उस अवस्था में आप उसको resurrect नहीं कर सकते बाहर नहीं ला सकते इस trauma से body को या उस patient को इसलिए जरूरी होता है rehydration dehydration हो चुका है rehydration और rehydration में आप electrolyte देते हैं electrolyte का मतलब है sodium और potassium देते हैं जिससे शरीर का osmotic balance proper हो जाता है osmotic balance और जब osmotic balance सही हो जाएगा यानि आसपास की जो कोशिकाएं हैं वो osmotically balanced होंगी इनके बीच जो पारगम्मिता है और उस पारगम्मिता से जो electrolyte अथवा जो water का संचरण है वो balance होगा तो इसके अंदर जो enzyme की activity हो रही होगी enzyme activity वो proper होगी यानि की water की आवशक्ता होती है किसी भी कोशिका में पानी चाहिए होगा water ठीक है बच्चो और आपको पता है जीव द्रब में लगभग 65-70% water है तो ये water इसलिए होता है ताकि वहाँ पे जो भी उपापचे इकरियाए हैं वो अच्छे से हो सकें अब होगा क्या कि ये water का balance बनता है osmotic balance के कारण दोनों तरफ concentration जो होता है समान होता है तो water balance बना रहता है अब क्या हुआ कोई infection हुआ और infection के कारण ये water loss हो गया ठीक है बच्चो water loss होने से क्या होगा कि ये cell के अंदर जो पानी का level होना चाहिए ये सही सही पानी का level जिसमें engine active हो सके वो नहीं बन पाता और ये water loss हो जाता है तो cell के अंदर enzyme activity नहीं होती उसका प्रभाव ये पढ़ता है बच्चो cell मर जाती है और इस तरह से पूरे शरीर में होता है तो पूरे शरीर को कोशिकाएं मरने लगती है और उससे बचने के लिए आप क्या करते हो ORS का घोल लेते हो लेते हो ना ORS का घोल लेते हो आप फटा फट या फिर नमक एक चुटकी पानी के साथ पीते हो एक चुटकी नमक की कीमत तुम आज जाने हो नमक एक चुटकी आप लेते हो पानी के साथ वो भी क्या करता हो वच्चो ये जो asmotic balance है उसको restore करता है यानि हर cell में परियाप्त पानी की मात्रा को restore करता है और जब ऐसा हो जाता है तो enzyme activity चलने लगती है और हर cell में enzyme activity हमेशा हो रही है ठीक है बचो जो स्वशन की प्रक्रिया होती है mitochondria में वो प्रक्रिया सतत चल रही होती है उसमें कोई भी अगर रुकावट होती है तो वो सीधे सीधे cell death को result करती है तो osmotic balance बहुत जरूरी है जिस इसको संतुलित करने के लिए potassium role play करता है और सिर्फ potassium ही नहीं sodium भी तो na plus और k plus ये दोनों element ऐसे हैं जो body के osmo regulation में सहायक होते हैं ये बात समझ में आ गई चलिए ORS का गोल पीते है या एक चुटकी नमक को एक गलास पानी में डालके पीते है शिकन जी नहीं पीते है याद ठीक है बच्चो एलेक्ट्रोलाइट की कमी हो जाती है जल संतुलन जल संतुलन के बाद आप लिख सकते हैं हर्दय स्पंदन तंत्रिका पेशियों की कारही की दूसरा लिख सकते हैं हर्दय स्पंदन तीसरा तंत्रिका कोशिका की कारिय की इसमें पोटेशियम सहायक है तंत्रिका कोशिका की कारिय की और पेशियों की कारिय की पेशियों की कारिय की वह जो हर्दय स्पंदन जब प्रभावित होता है तो लो ब्लड प्रेशर होता है लो बीपी याद रखिये लो बीपी होता है ब्लड प्रेशर कम हो जाता है और उस सवस्था में डॉक्टर कहता है कि थोड़ा नमक आप ज़ादा खाया करिए तो नमक आप ज़ादा खाते हैं खरदय स्पंदन प्रभावित न हो ब्लड प्रेशर आपका ठीक बना रहे और नमक के रूप में आप NACL या KCL खाते हैं ठीक है बच्चो? आप यही तो खाते हैं नमक के रूप में तो सोडियम और पोटेशियम लगबग एक जैसा काम करते हैं और वो यह हैं तो इसका आप स्क्रीन शॉट लीजे और फिर हम लोग आगे बात करते हैं बच्चो अगला है बच्चो मैगनीशियम यह इंपॉर्टन्ट है ध्यान रखियेगा मैगनीशियम और सोडियम मैं अलग से नहीं लिखवा रहा हूँ सोडियम भी सारा कुछ लगबग यही है सोडियम का तो अगला है मैगनीशियम मैगनीशियम दैट इस M G ठीक है बच्चो मैगनीशियम जो पहला काम करता है वो है दाथ हड्डियों की संरचना में यह उप्योग में आता है तो दाथ हड्डियों की संरचना ठीक है बच्चो और दूसरा काम है इसका तंत्री का तंत्र की कारियकी तंत्री का तंत्र की कारियकी को इसका deficiency प्रभावित करता है तंत्र का तंत्र की कार्गी की प्रभावित होती है इसकी deficiency से इसका screenshot लीजे फिर हम लोग आगे चलते हैं जो important है वो हम लोग बात कर रहे हैं अगला है बच्चो आयोडीन आयोडीन सभी जानते हैं आयोडीन यूपत नमक खाना चाहिए आयोडीन इसस आय ठीक है बच्चो और आयोडीन क्या करता है जो थायराइड ग्लैंड है बच्चो उससे एक हॉर्मोन निकलता है थायरोक्सीन उसका प्रमुग खटक है पहला लिख लीजे थायराइड ग्लैंड हार्मोन का प्रमुख घटक ठीक अब जब आयोडीन की कमी हो जाएगी तो ये थायराइड हार्मोन की कमी हो जाएगी और जब थायराइड हार्मोन की कमी होती है बच्चो तो फिर क्या होगा फिर होता है कई सारे प्रभाव होते हैं फिर इसके प्रभाव के कारण ही आपने देखा होगा घेंगारू गौाइटर ठीक, दूसरा आपने देखा होगा आयोडीन की कमी से शरीर की वृद्धी और बुद्धी की वृद्धी दोरों का विकास धीमा हो जाता है तो आप लिख सकते हैं बुद्धी हींता या बुद्धी का विकास अवरुद लिखें बुद्धी हींता सही शब्द नहीं होगा विकास अवरुद ठीक है बच्चों घीना रोग होगा बुद्धी का विकास अवरुद्ध होगा और साथ ही साथ शरीर का विकास भी धीमा होता है शरीर का विकास धीमा होता है ये सारी चीज़ें होती है कब जब आयोडीन की कमी होती है और आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए ठीक है बचो आयोडीन युक्त नमक ठीक है? एक चीज और जान लीजे बच्चों, यहां से सवाल बना हुआ है यह आयोडीन समुद्र की एक घास होती है उससे निकाला जाता है बेसिकली वो घास नहीं होती वो ब्राउन एलगे होते हैं भूरे शैवाल होते हैं जिससे आयोडीन निकाला जाता है तो यह भी लिख लीजे व्यवसाइक रूप से आयोडीन समुद्री घास जिससे केल्प कहते हैं केल्प इंग्लिश में लिख लेजेगा के इल्प केल्प कहते हैं से निकाला जाता है जो की भूरे शैवाल जो की भूरे शैवाल ब्राउन एल्गी जो की भूरे शैवाल है ब्राउन एल्गी है और ये तीन चार बार पूछा हुआ है स्टेट पीसेस में भी और एक बार यूपीरसी में भी पूछा गया है तो आयोडीन जो निकाला जाता है बच्चों वो व्यवसाईक रूप से समुद्री घास से निकाला जाता है जिसे नॉर्मल जनरल भाशा में केल्प कहते हैं और बॉटनिकल जो इसका एक्जिस्टेंस है आप उसे ब्राउन एल्गी कहा जाता है और ये मेराईन एकोसिस्टम में होते हैं बहुत काफी बड़े-बड़े होते हैं और इनसे आयोडीन निकाला जाता है ठीक है बच्चों? और आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होता है बुद्धी का विकास अवरुद होता है और शरीर का विकास दीमा होता है क्यों? क्योंकि थायराक्सीन हार्मोन का ये प्रमुग घटक है और थायराक्सीन हार्मोन जब प्रभावित होता है तो ये सारी दिक्कत होती है बच्चों में और जब यही हार्मोन बड़ों में प्रभावित होता है जिसको आप कहते है थाइराइड हो गया है तो उसके अलग इंपैक्ट है हम लोग जब human health पढ़ेंगे तो उसमें वहाँ डिटेल में देखेंगे ठीक है बच्चों चलिए आयोडीन की कमी से गेंगारो याद रखिएगा प्रश्न बनता है आप उसके बाद अगला है बच्चों आइरन लोग इसको एफी लोहा एफी जो भी कहना चाहें आइरन आइरन जो है बच्चों सबसे इंपॉर्डेंट इसका जो participation है हमारी बडी में वो ये है कि हिमोगलोबीन और मायोगलोबीन हिमोगलोबीन बलड के अंदर होता और मायोगलोबीन मसल्स के अंदर होता उसका ये प्रमुख घटक है आइरन के कारणी ये प्रोटीन बनती है यानि ये प्रोटीन आइरन कंटेनिंग है तो आप लिख लीजे पहला हिमोगलोबीन तथा मायोगलोबीन प्रोटीन का निर्माण लोहे की सहायता से होता है ब्रेकेट में डाल दीजेगा प्रमुख घटक यानि नहीं है लोहा कम है तो पक्का असर आएगा हिमोगलोबीन के अमाउंट पे और हिमोगलोबीन अगर कम है आपके ब्लड में तो उस कंडीशन को हम कहते हैं एनीमिया ठीक है बचो तो प्रमुख घटक है लोहे की कमी से रख तल बता कमी से रख तल बता एनीमिया दूसरा प्रतिरक्षा तंत्र का कमजोर होना तथा अभी रुकिए तथा शरीर की दुर्बलता तथा शारीरिक दुर्बलता किस से हो रहा है बचो आइरन की कमी से अब आइरन कहां मिलता है ग्रीन लिफी वेजेटेबल ठीक है बचो मीट में मिलेगा दूद में मिलता है तो सोर्सेज आप देख लीजेगा कुछ important सोर्सेज है जैसे सब के सोर्स तो mostly जनरल होते हैं आप एक बार उसको देख लेंगे समझ में आ जाएगा कुछ important है जिसके सोर्स आपको जानने चाहिए ऐसा हम लोग बलता होती है और हिमोगलोबीन है तो आक्सीजन के परिवहन में सहायक होता है उसी से चीजें रिलेट है ठीक है चाहे वो प्रती रक्षा तंत्र का कमजोर हो ना हो या रक्ताल पता हो ठीक है बच्चो चलिए अगला देखते हैं जिंक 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 बहुत ही महतोपुर्ण घटक है बच्चो इसके कमी से जो सेक्शुल आरगन होते है उनका डेवलप्मेंट नहीं हो पाता शेक्शुल ओर्गन that means ओवरी औन टेस्टेस इनका प्रॉपर जो डेवलप्मेंट है ग्रोथ और डेवलप्मेंट नहीं हो पाता प्रॉपर स्पर्मेटोजेनसिस नहीं होती यानि स्पर्म नहीं बन पाते ओवम नहीं बन पाते शेक्सवल ओर्गन डेवलप्मेंट का मतलब आप समझ लिजेगा कि जो शुक्राण निर्मान की प्रक्रिया धीमी होती है अथवा नहीं होती है और फिमेल्स के अंदर ओवं यानी एग हिंदी में कहते हैं अंडाण इनका निर्मान या तो धीमा होगा या फिर नहीं होगा जिंक की कमी से ठीक है बच्चों जिंक की कमी से ये चीजें होती है दूसरा है बच्चों इम्म्यूनिटी पे बड़ा बुरा असर होता है जिंक की कमी से मैं यहां यह दूसरा लिख लिजें यहां मैं पहला लिख देता हूँ लिख लिजें प्रतिरक्षा प्रणाली पर विपरीत प्रभाव पढ़ता है किसलिए क्योंकि जिंक की कमी हो गई जिंक की कमी से प्रतिरक्षा प्रणाली डिस्टर्ब होती है ठीक है बच्चों स्क्रीन शॉट लिजें चली आगे चलते हैं अगला है कौपर का मतलब तांबा ठीक है बच्चों नेक्स है तांबा ठीक है ठीक है बच्चों सी यू एक एंजाइम होता है याद रखेगा साइटोक्रोम ऑक्सीडेज जो की आपके शरीर का सबसे तेज एंजाइम है और जो रिस्पिरेशन में सहायक होता है अगर ये एंजाइम डिस्टर्ब हो जाए तो सीधे सीधे रेस्पिरेशन ब्लॉक हो जाता है रेस्पिरेशन का मतलब ब्रीधिंग नहीं है रेस्पिरेशन का मतलब है माइटोकांड्रिया में ग्लुकोस का एटीपी में तूटना वो जब ब्लॉक होता है तो तुरत जो शरीर के उर्जा की मांग होती है वो रोग दी जाती है ठीक स्विच ओफ होता है कंडिशन और जब स्विच ओफ कंडिशन होता है उर्जा की मा की हो जाती है साइटोक्रोम औक्सिडेस उस एंजाइम का नाम है जो आपके शरीर का सबसे तीब्र एंजाइम है अच्छा वह क्या करता है वह एटीपी बनाने में सहायक होता है याणी कोशिका में श्वशन हो रहा है उसमें सहायक है यानि ताबा जो है साइटोक्रोम ऑक्सिडेज का प्रमुग घटक है याद रखिएगा आप लिख लीजे पहला ताबा साइटोक्रोम ऑक्सिडेज का प्रमुख घटक इसकी जड़ा चर्चा होनी चाहिए प्रमुख घटक है साइटोक्रोम ऑक्सिडेज मानव शरीर का सबसे तेज तथा सबसे महत्वपूर्ण एंजाइम है साइटोक्रोम ऑक्सिडेज मानव शरीर का सबसे तेज और सबसे महत्वपूर्ण एंजाइम है इस तेज का मतलब क्या है बच्चों यह तेज क्या होता है एंजाइम का काम है रियक्षन को केटलाइज करना जो अभिक्रिया हो रही है उसको तेज कर देना ठीक है बच्चों तो साइटोक्रोम ऑक्सिडेज क्या करता है यह जो ऑक्सिडेशन हो रहा होता है ग्लुकोज का उसको तेज कर देता है साइटोक्रोम ऑक्सिडेज सबसे महातोपूर्ण एंजाइम है यदि यह एंजाइम प्रभावित होता है तो शरीर की समस्त उपा पचई प्रक्रियाएं बंद हो जाती है समस्त उपा पचई प्रक्रियाएं बंद हो जाती है स्क्रीन शॉट लीजे अभी और भी कुछ बताना है समस्त साइटोक्रोम ऑक्सिडेज जो की जिसका तामा प्रमुग घटक है बचो यहां ध्यान दीजेगा सबसे तेज है और सबसे महत्वपून एंजाइम है और यह एंजाइम प्रभावित होता है तो शरीर की सभी उपापचई की प्रक्रियाएं सीज कर जाती है ऐसा क्यों? क्योंकि यह स्वशन को कम्प्लीट कराता है माइटो कांडरिया में होने वाले स्वशन को और यह इलेक्टरान ट्रांस्पोर्ट चेन का एक पार्ट होता है जैसे ही इसे रोग दिया जाता है बच्चों क्या होगा? बाकी की प्रक्रियाएं जिसमें उर्जा निकलने वाली है पूरे कोशिकाओं को जाने वाली है वो रुक जाएगी और जब ऐसा होता है तो शरीर की सभी उपापचई प्रक्रियाएं बंद हो जाती है यह है कौपर का महत्तु ठीक है बच्चों अब चलिए इससे थोड़ा आगे चलके एक बात और समझ लें जो यहाँ आपको जानना ज़रूरी है कि आपने सुना होगा बहुत ही तीब्र जहर के बारे में पोटेशियम साइनाइड सुना है न पोटेशियम साइनाइड क्या करता है के सीन इसमें जो साइनाइड है बच्चों साइनाइड हो या एजाइड हो यह केमिकल नेम है कुछ मैं लिख दे रहा हूँ अथवा कारबन मोनो आकसाइड यह सभी अगर ओह जाते हैं साइटोक्रोम आकसिडेज के पास तो इलेक्टरान ट्रांसपोर्ट चेन ब्लॉक कर देते हैं जिसमें जो पोटेशियम साइनाइड है वो बहुत तेजी से इस चेन को ब्लॉक करता है और तुरत और तुरत मृत्य हो जाती है बच्चों इसके पोटेशियम साइनाइड के काम करने का यही तरीका है कि वो शरीर की जैसे ही वो बॉड़ी के अंदर पहुँचता है जितनी भी कोशिकाएं होती है उसके अंदर जो भी प्रक्रिया चल रही होती है स्वशन की यानि की ग्लुकोज की ऑक्सिडेशन की उसको रोक देता है क्योंकि वो साइटोक्रोम उक्सिडेश को पकड़ लेता है और आप समझ सकते हैं कि साइनाइड खाने के 20-30 सेकंड में ही मृत्य हो जाती है इसका मतलब है कि यह साइक केसियन कितनी तेजी से साइटोक्रोम उक्सिडेश से बाइंड करता होगा या आप ये भी कह सकते हैं कि कितनी तेज प्रक्रिया हो रही होती जिसको साइटोक्रोम उक्सिडेश चला रहा होता है और इसके रोकने से 20-30 सेकंड में 1 मिनट के अंदर मृत्य हो जाती है तो this is the most important and very swift enzyme of the body जिसका copper घटक है ठीक है बच्चो तो ये आपके लिए कुछ information थी इसको आप फटा-फट note करिए potassium cyanide, agide और carbon monoxide इन तीनों की जो affinity होती है यानि ये बहुत प्रेम करते हैं cytokrome oxidase से और जैसे ये शरीर में किसी माध्यम से पहुँचते हैं cytokrome oxidase को ये रोक लेते हैं जिसमें ये बहुत ज़ादा loss करता है बाकि ये तोनों तो मालों moderate loss करते हैं इनसे बचा जा सकता है लेकिन ये शरीर में किसी भी तरह पहुँच गया तो it is going to block the electron transport chain entire electron transport chain of the body और पूरी के पूरी body seize कर जाएगी सारी cell की उपापची प्रक्रियां वहीं रुख जाएगी और body खत्म हो जाएगी यानि जीवन खत्म हो जाता है ठीक है बच्चो ये है copper दूसरा काम है इसका copper का बच्चो संयोजी उतक वर रुधिर वाहिनियों का विकास आप ये लिख लीजे संयोजी उतक तथा रुधिर वाहिनियों का विकास जसमें copper योगदार देता है ठीक है बच्चो एक और है तवच्चा में जो melanin का synthesis होता है melanin pigment हम लोग काले हैं वो उसका कारण melanin और ये melanin सूरज से आने वाली high energy radiation को रोकता है अन्यथा वो तवच्चा के अंदर गुज़ करके जो हमारा genetic material है उसके साथ खिलवाड कर सकती है छेड़ चाड़ कर सकती है इसको बचने के लिए प्रकृती ने हमारे अंदर melanin का synthesis कराया है क्योंकि हम लोग equator और आसपास के छेत्रों में हैं अगर हम temperate region में होते तो हम गोरे होते ठीक है बच्चो वहाँ melanin synthesis कम होती है और ये जो melanin है उसकी synthesis में copper रोल प्ले करता है तो melanin synthesis में copper सहायक होता है लिख लीजे melanin के संसलेशन में ताबा सहायक होता है मैं अभी चाह रहा हूं जल्दी से lockdown लॉक्डाउन खुले लॉक्डाउन खुले तो मेरे पास स्मार्ट बोड होगा आपकी अनेकेडमी का और ये सारी चीजें मुझे लिखना नहीं होगा आपको फटाफट डिक्टेट कर आता चला चलूंगा तो इसको फटाफट आप स्क्रीन शॉट लीजे बच्चो ठीक है तांबा हम लोगों ने पढ़ लिया और तांबे के बाद अगला है फ्लोरीन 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 बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चो अगें दान्त के उपर जो इनैमल होता है फ्लोरीन पहला लिख लीजे दान्त के उपर इनैमल के निर्माड में और इनैमल के निर्माड में और इनैमल क्या होदा बच्चो जो दान्त का क्राउन है आप देखें जो वाइट वाला पार्ट है वो है इनैमल और इनैमल क्या है ये भी जान लेजे ये शरीर का सबसे हार्डेस्ट कठोर भाग है हार्डेस्ट पार्ट ओफ यूर बाडी ये प्रशनाया हुआ है शरीर का सबसे कठोर हार्डेस्ट पार्ट ओफ यूर बाडी जो आपकी बाडी में सबसे हार्डेस्ट है ये यूर इनैमल जो दात के क्राउन बनाता है हम लोग बचो अभी जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो बहुत डेटेल में देखेंगे इन्हे शरीर का कठोर भाग है इनैमल जो दात का क्राउन बनाता है और इस इनैमल को कि निर्माण में फ्लोरीन सहायक होता है निर्माण क्या जो इसमें ड्यू हार्डनेस है ना इनैमल का जो हार्डनेस है वो फ्लोरीन के कारण होता है तो आप यहां लिख सकते हैं शॉर्ट में कि इसका इसकी कठोरता फ्लोरीन से है जब आप बिल्म्त से पूछेंगे कि तुम्हारी कठोरता का राज क्या है तो कहगा फ्लोरीन तो आपको होगे और फ्लोरीन देते हैं कहगा नहीं, नहीं Excess of anything is bad तो अगर जादा फ्लोरीन होगा तो भी समस्या है और कम फ्लोरीन होगा तो भी समस्या है, कौन सी समस्या वो हम लोग नोट कर लेते हैं तो दाद के उपर enamel के निर्माण में फ्लोरीन योगदान देता है ठीक है बचो अब अगर आपने जादा फ्लोरीन दे दिया एक्सेस एक्सेस ओफ फ्लोरीन दे दिया जैसा की आपने सुना होगा महानगरों के पानी में फ्लोरीन का कंटामिनेशन एक्सेस ओफ फ्लोरीन और देर इन वाटर और उससे होती है एक बिमारी जिसका नाम है फ्लोरासिस क्या नाम है बचो एक्सेस है अधिकता है तो फ्लोरासिस होगा फ्लो और फ्लोरीन लो तो इनेमल क्या करेगा दुखी हो जाएगा और उसके चारों तरफ काला काला बन जाता है और फिर जड़ना शुरू कर देता है उसका फ्लोरीन और कम होता जाता है इनेमल तो इस रोग को कहते हैं फ्लोरोंसिस और अगर फ्लोरीन की कमी हो जाए ठीक है डेफिसियंसी उसमें रोग जो होता है उसका नाम है फ्लोरीडॉसिस क्या नाम है बच्चो फ्लोरी डॉसिस फ्लोरी डॉसिस ठीक है फ्लोरीडॉसिस याद कैसे करेंगे देखो डेफिसियंसी का डी फ्लोरीडॉसिस में नहीं है लेकिन फ्लोरीडॉसिस में है यानी फ्लोरीडॉसिस किस से हो रहा है फ्लोरीन की कमी से एक याद कर लो दूसरा आपने आप याद रहेगा दोनों की चक्कर में जाओगे भूल जाओगे so floridosis is because of deficiency of fluorine in your balance diet और excess of fluorine cause fluoriosis और दोनों case में दात कमजोर होते हैं दोनों case में इसलिए शायद कहा गया होगा कि excess of anything is bad इसका screenshot लीजे fluoridosis fluoriosis fluoridosis कब? fluoridosis तब जब बच्चो fluorine की कमी होती है ठीक है बच्चो आईए एक और है important element वो है chlorine देखते है chlorine क्या क्या करता है next one is chlorine chlorine c l body के अंदर जो acid base का equilibrium होता है उसको ये बनाए रखता है तो पहला आप लिखिए अम्ल चार संतुलन को बनाए रखने में सहायक अम्ल चार संतुलन को बनाए रखने में सहायक दूसरी बात होती है बच्चो अस्मोर्टिक बैलेंस जैसे आपने sodium और potassium के केस में देखा आस्मोर्टिक बैलेंस क्लोरीन भी मिंटेन करता है तीसरी बात होती है क्लोरीन की कमी से क्लोरीन, sodium और potassium तीनों की कमी से जब आस्मोर्टिक बैलेंस डिस्टर्ब होता है तो पेशियों में एठन होती है आपने cramp महसूस किये होंगे तो आप लिख सकते हैं मान स्पेशियों में एठन मान स्पेशियों में एठन एठन कब होती ही बचो जब आस्मोर्टिक बैलेंस डिस्टर्ब होता है बेसिकली मान स्पेशियों में एठन की समस्या sodium potassium और chlorine और साथ ही साथ calcium चुकि ये सब मान स्पेशियों के बनने में सहायक है ये contraction में सहायक है ये osmotic balance में सहायक है और ये acid base equilibrium में सहायक है तो इन सब की जो cumulative कमी होती है उसके कारण ये प्रक्रिया होती है मान स्पेशियों में एठन और ये एठन आप जब डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर आपको कहता है कि आप electrolyte ले लो साथ ही साथ कहता है vitamin C ले लो और उसके बाद कहता है कि आप जो है calcium की कुछ turbulence ले लो ये एठन उससे दूर हो जाएगे और एक और चीज आपको देता है आज कल चुकि ये चीजें आज कल prevalent हो गई है vitamin D की कमी अगर होती है बच्चों तो calcium का absorption नहीं होता ध्यान रखिएगा बात चलिए manspatium में एठन या manspatium में कमजोरी दोनों चौथा भी लिख देते हैं manspatium में कमजोरी इसके पीछे ये कारक हो सकते हैं और जो calcium है बच्चों ये especially ये ये जब आप भोजन के रूप में लेते हों और फिर भी manspatium में एठन रहती हो आपका electrolyte balance ठीक ठाक हो यानि sodium, potassium, chlorine सब कुछ आप ठीक ठाक लेते हो फिर भी एठन होती है इसका मतलब आप calcium नहीं लेते या आपके शरीर में calcium पहुँच नहीं रहा है तो तब आप doctor के पास जाते हो तो doctor आपको क्या देता है वो देता है vitamin D आप से पूचता है आप क्या office में काम करते हो दिन में ज़ादा देर तक घर में रहते हो बाहर कम निकलते हो आप करते हो तो क्या होता है ये vitamin D की synthesis आपके शरीर में आपके skin में और आपके liver में होती है vitamin D की synthesis कब होती है जब आप सूरे के प्रकाश में जाते हो तो सूरज का प्रकाश आपको मिलता नहीं है तो vitamin D की synthesis नहीं होती और जब शरीर में विटामिन D की कमी होती है बच्चों, तो इसके कारण जो कैल्शियम आप खा भी रहे होते हो ना, तो इसका जो absorption होना चाहिए छोटी आत में वो रुक जाता है, यानि विटामिन D कैल्शियम के अवसोशन में सहायक होता है, बात समझेगा, विटामिन D कैल्शियम के अवसोशन में सहायक होता है, अगर विटामिन D की कमी होती है, तो इसका अवसोशन नहीं होगा, और इसका जब अवसोशन नहीं होगा, तो मानस्पेशियों में एठन होगी, मानस्पेशियां कमजोर होंगी, हड़ियां कमजोर होंग दात कमजोर होंगे ये है असर समझ रहे हैं खुदा ने आप दिन भर आप घर में रहते हैं फिर भी आपका बदन दर्द करता है that is because कि आप सन से एक्सपोज नहीं हो रहे हैं इसलिए समय थोड़ा निकाल के सुबह जल्दी उठ करके थोड़ा सूरज भगवान को अपनी दर्शन दे दिया करिए 20 से 25 मिनट उसके बाद मामला ये वाला जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा absorption केल्शियम का होता रहेगा न मान स्पेशी कमजोर होगी न हड़ी न दात और न कोई एठन आएगी ये एठन तो आनी भी नहीं चाहिए आप जिस उम्बर के पड़ाओ पे हैं ठीक है बजो इसका screenshot लीजे तो ये कुछ आपके सामने मैंने elements रखे जिससे होने वाले जिसकी कमी से होने वाले जो समस्याए थी उसको मैंने आपसे share किया इसके बाद बच्चो हम लोगों को पढ़ना है vitamins तो vitamins आएए शुरू कर देते हैं समय भी खतम होने वाला है लेकिन जहां तक हो सके वहां तक देखते हैं पूरा तो नहीं खतम हो पाएगा तो vitamins क्या है बच्चो vitamins ऐसे रसायन है जिनकी आवशक्ता आपके शरीर के विभियन उपापचाई करियाओं में growth में development में पढ़ती है और बड़े trace amount में इनकी ज़रूरत होती है और ये हमें food supplement के रूप में या food के रूप में ही मिलते हैं खाने के जो पदार्थ है उनसे हमें मिलते हैं ठीक है इन्हें classify किया गया है इन्हें वर्गी कृत किया गया है इनकी घुलन शीलता के आधार पे तो vitamin जो है आईए पढ़ते हैं vitamin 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 इनको घुलन शीलता के आधार पे दो भागों में बाटा गया है घुलन शीलता ठीक है बच्चो घुलन शीलता के आधार पे दो भागों में बाटा गया है एक है पानी में घुलन शी विटामिन और दूसरे हैं वसा में घुलन शील ठीक है बच्चो एक तो पानी में घुल जाते हैं और दूसरे फैच में डिजॉल बोते हैं फैच डिजॉल्विं and वाटर डिजॉल्विं ठीक है बच्चो वाटर dissolving दो तरह के vitamin होते हैं और जो fat soluble होते हैं वो है A, D, E और K और water soluble है B और C तो चलिए लिख लेते हैं water soluble B, vitamin B और सिर्फ B अकेले नहीं आता ये कई सारे इसके भाई वहन है तो इनको लिखते हैं B complex और vitamin C ये दोनों क्या है बच्चों ये पानी में घुलंशील है और fat में घुलंशील vitamin है A, D, E, and K vitamin A, B, E, और K ये vitamin है वसा में घुलंशील और vitamin B complex और vitamin C है fat में घुलंशील screenshot ले लिजे ठीक है और एक information और आप लिख सकते हैं इसके बारे में इनकी जो खोज की discovered by funk फुंक फुंक महोदे ने 1912 ने vitamin की खोज की और बताया कि ये वो chemical हैं जो की important है metabolic activity के लिए और जिनकी trace amount trace amount यानि जिनकी बहुत कम मात्रा essential होती है और अगर ये कम मात्रा नहीं मिलती तो इनकी कमी से बहुत सारे deficiency disease होते हैं और उसकी चर्चा हम लोग कल की class में करेंगे बच्चो तो इसको इसका screenshot ले लिजे फुंक ने इसे 1912 में बताया discover क्या किया इसके बार इन बताया वेटामिन को पहली बार इन्होंने खोजा discover करना ही कहते हैं उसको और solubility के आधार पे घुलन शीलता के आधार पे water dissolving और water soluble और fat soluble दो विटामिन्स दो तरह के विटामिन होते हैं solubility घुलन शीलता के आधार पे तो यहीं से हम लोग बच्चों कल की class शुरू करेंगे और detail में पढ़ेंगे विटामिन A, D, E and K और विटामिन B complex और विटामिन C को इनके जो नाम होते हैं scientific name क्या होते हैं उसके बाद इनके sources क्या होते हैं और इनकी disease जो इनके deficiency से जो रोग होते हैं उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और इस area से आपको state pieces में और UPSC दोनों में प्रश्न आए हुए हैं और आभी सकते हैं तो be prepared for that कल की class आपके लिए important होने वाली है Thank you for today पूपा पजयी प्रकाई